नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका हूं और मैं आपका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel being mummy में। ये बात तो सब जानते हैं कि एक गर्भवती महिला यानी एक प्रेग्नेंट लेडी को अपना खास ध्यान रखना चाहिए ताकि वो स्वस्थ रहे और उनके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो भी स्वस्थ रहे। लेकिन इसके साथ ही अगर आप जो है माँ बनना चाहती हैं तो आपको जो है कुछ खास बात का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपकी pregnancy जो है वो बिल्कुल आसान हो। देखिए दोस्तों, आजकल की लाइफस्टाइल जो है वो बिल्कुल बदल चुकी है, लोगों का रहन सहन जो है वो बिल्कुल ही बदल चुका है। पर अगर आप जो है एक हेल्दी pregnancy चाहती हैं तो आपको जो है कुछ अच्छी आदतों को अपनाना भी पड़ेगा और कुछ आदतों को जो है उन्हें छोड़ना भी पड़ेगा। देखिए दोस्तों, आपकी अपनाई गई कुछ अच्छी आदतें जो हैं आपके बच्चे के लिए बहुत ही स्वस्थ साबित होगा। मतलब अगर आप कुछ अच्छी आदतों को अपनाती हैं तो उससे जब आपका बच्चा इस दुनिया में आएगा तो वो जो है बिल्कुल हेल्दी रहेंगे। क्योंकि देखिए दोस्तों, माँ बनना जो है वो बिल्कुल भी आसान नहीं होता है और माँ के जैसा कोई दूसरा भी नहीं होता है। और इस दुनिया में माँ का जो अस्तित्व है वो किसी भगवान से कम भी नहीं है। क्योंकि देखिए, एक माँ जो अपने बच्चे के लिए कर सकती है वो कोई और व्यक्ति किसी और व्यक्ति के लिए नहीं कर सकता। माँ का पूरा जीवन जो है अपने बच्चे के इर्द गिर्द ही घूमता है। एक माँ अपने बच्चे को सिर्फ नौ महीने अपने घर में ही नहीं रखती हैं, बल्कि इसके बाद भी जो उनका पूरा जीवन होता है वो अपने बच्चे के लिए समर्पित कर देती हैं। जो नौ महीने का पीरियड होता है जब बच्चे जो है अपनी माँ के गर्भ में पल रहे होते हैं, यानी जो नन्हा शिशु है वो जब अपने माँ के गर्भ में होता है, उस वो नौ महीने जो है वो बिल्कुल भी आसान नहीं होता है। पर फिर भी एक माँ जो है वो नौ महीने की जो मुश्किलें होती हैं उनको बड़े आसानी से सहन कर लेती हैं। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं उन अच्छी आदतों के बारे में जिसे अगर आप अपनाती हैं तो आपकी जो pregnancy है वो बिल्कुल हेल्दी होगी। और अगर आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो, आपको ये वीडियो जो है समझ में आया हो, आपको पसंद आया हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप जो है Being Mummy फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो फटाफट से चैनल को subscribe कर लीजिएगा। आजकल का ज़माना जो है वो फास्ट फूड का है, यानी कि लोग जो है खाने में ये नहीं देखते हैं कि उन्हें क्या न्यूट्रिशन मिल रहा है। कहा यह जाता है कि एक प्रेग्नेंट महिला को वो सब खाना चाहिए जो उनका मन करे, लेकिन एक गर्भवती महिला को कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए ताकि उनका बच्चा जो है वो स्वस्थ रह सके। उनको अपने खाने पीने में ऐसी चीज़ों को शामिल करना चाहिए जिनसे कि उन्हें विटामिन जो और कैल्शियम जो है वो भरपूर मात्रा में मिले ताकि उनका बच्चा जो है वो हेल्दी रह सके। अगर आप भी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, आप एक हेल्दी pregnancy चाहती हैं, तो आपको भी जो है फास्ट फूड जो है उसको त्यागना पड़ेगा। उसके जगह पर आपको हेल्दी जो न्यूट्रिशन वाले खाने होते हैं उनको खाना पड़ेगा ताकि जब आप प्रेग्नेंट हो तो आपकी जो pregnancy है वो बिल्कुल हेल्दी हो।
क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप फास्ट फूड खाते हो, आप मिर्च मसाले वाले तले भुने खाने खाते हो, तो उससे क्या होगा ना, उससे आपका वेट जो है वो बढ़ जाएगा और वो बिल्कुल भी हेल्दी नहीं रहेगा। इसीलिए आपको जो है हेल्दी खाना खाना चाहिए, न्यूट्रिशन वाला खाना खाना चाहिए, जिससे कि आप हेल्दी रहें और जब आपका बेबी इस दुनिया में आए तो वो भी हेल्दी रह सके। दूसरी चीज़ कि दोस्तों आपको है ना पानी पीने की भी आदत डाल लेनी चाहिए, क्योंकि देखिए दोस्तों जब गर्भावस्था का समय होता है तो उस टाइम पर डॉक्टर्स आपको बोलने वाले हैं कि आपको इस टाइम पर कम से कम आठ से दस ग्लास पानी जो है वो पीना चाहिए। जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं उनको जो है नॉर्मल लेडी के मुकाबले ज़्यादा पानी पीना पड़ता है, ताकि बच्चा जो है उसको एक अच्छा एनवायरनमेंट मिल सके और उनकी बॉडी जो है वो हाइड्रेट रहे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है pregnancy के टाइम पर। तो अगर दोस्तों आप जो है पानी पीने की शौकीन नहीं है तो आप पानी जो नॉर्मल टेम्परेचर का पानी होता है उस पानी को पीने की आप आदत डाल लीजिए, क्योंकि ये आपकी हेल्दी pregnancy में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। नेक्स्ट है एक्सरसाइज। देखिए दोस्तों, अगर आपको कसरत करना पसंद नहीं है, आपको एक्सरसाइज करना पसंद नहीं है, तो गर्भावस्था में आपको ये आदत जो है वो अपनाना ही पड़ेगा। इससे ना केवल आप जो है वो स्वस्थ रहेंगी, आप जो है फुर्तीली रहेंगी, बल्कि आपका जो बच्चा है वो भी एकदम तंदुरुस्त जो है इस दुनिया में आएगा। ज़्यादातर जो लेडीज़ होती हैं उनको जो गर्भावस्था का समय होता है, यानी जो उनका pregnancy का जब टाइम होता है, तो उस टाइम पर जो है वो ज़्यादातर आराम करना पसंद करती है। बट ये बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, ये बच्चे के लिए और माँ के लिए दोनों के लिए हेल्दी नहीं होता है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा आराम करते हो ना तो आपकी बॉडी जो है वो एक्टिव नहीं रहती है, तो ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, बच्चे के लिए भी अच्छा नहीं होता है और माँ के लिए भी अच्छा नहीं होता है। तो अगर आप जो है वो एक्सरसाइज करना पसंद नहीं करती हैं तो आप इसकी आदत जो है वो डाल लीजिए, ये आपको आपके हेल्दी pregnancy में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आप अगर एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करती हैं या आपको एक्सरसाइज से कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप जो है इस जगह पर वॉक करने की भी आदत डाल लीजिए, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आजकल का लाइफस्टाइल ऐसा है कि अगर कोई लेडी जो है वो सिगरेट या शराब का सेवन करती हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, पर अगर आप जो है वो हेल्दी pregnancy चाहती हैं तो आपको जो है सिगरेट और शराब को जो है बिल्कुल भूलना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सिगरेट या शराब का सेवन करते हो तो इसके अंदर जो है भारी मात्रा में निकोटीन पाया जाता है, कार्बन पाया जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड पाया जाता है, जो कि बच्चे के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। अगर आप सिगरेट या शराब पियोगे ना तो इससे क्या होगा कि भ्रूण के विकास पर जो है प्रॉब्लम आने लगेगा और उनका जो प्री मैच्योर डिलीवरी होता है इसकी संभावना बढ़ जाएगी, उनके फेफड़ों पर इसका जो है वो असर पड़ेगा या फिर जो है गर्भपात का जो खतरा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इससे होने वाले बच्चों के दिमाग पर भी जो है वो काफ़ी असर पड़ सकता है। इसीलिए अगर आप जो है एक हेल्दी pregnancy चाहती हैं, आप एक स्वस्थ बच्चे को जन्म देना चाहती हैं, तो आपको जो है वो सिगरेट और शराब को एकदम से भूलना पड़ेगा। अगर आप सिगरेट और शराब नहीं पिएंगी तो इससे भी जो आपकी pregnancy है वो काफ़ी हेल्दी रहेगी।
नेक्स्ट है तनाव यानी टेंशन। देखिए दोस्तों, तनाव को हम आदत तो नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी जब आप प्रेग्नेंट होती हो, अगर आप एक हेल्दी pregnancy चाहती हो तो आपको इस टाइम पर जो है टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। आपको नेगेटिविटी से दूर रहना चाहिए। आपको ऐसा कुछ भी नहीं सोचना चाहिए जिससे कि आप जो है वो परेशान हो जाती हैं, क्योंकि अगर आप परेशान होगे ना तो आपके जो गर्भ में पल रहा शिशु है इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होगा। इसलिए आपको इस टाइम पर खुश रहना चाहिए। परेशानी से, नेगेटिविटी से, ऐसी चीज़ों से जिससे कि आपको तनाव होने लगता है, टेंशन होने लगता है, इन चीज़ों से आपको दूर रहना चाहिए। आपको इस टाइम पर खुश रहना चाहिए। आप ऐसे सारे काम कीजिए जिससे कि आपको पॉजिटिविटी मिलती है। जैसे कि अगर आपको म्यूज़िक सुनना पसंद है, या आपको गाना गाना पसंद है, या आपको ड्राइंग करना पसंद है, या फिर आपको सिलाई बुनाई जो ऐसी चीज़ें होती है, अगर आपको इन चीज़ों में इंटरेस्ट है तो आप ये सारी चीज़ें कीजिए जिससे कि आपको पॉजिटिविटी मिले, आपको अच्छा लगे। क्योंकि इस टाइम पर जितना आप खुश रहोगे ना उतना ही आपके पेट में पल रहा बच्चा भी कंफर्टेबल रहेगा। इसलिए आपको इस टाइम पर बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए। आपको इस टाइम पर सिर्फ और सिर्फ खुश रहना चाहिए। और अगर आपको आदत है कि आप छोटी-छोटी बातों में टेंशन लेना स्टार्ट कर देते हो तो आपको ये आदत जो है वो बदलनी पड़ेगी, क्योंकि ये आदत जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा आगे जा कर के प्रॉब्लम देने वाला है। इससे आपके बच्चे को जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करने वाला है। तो अगर आप टेंशन लेते हो तो इस चीज़ को जो है आप कम कर दीजिए। अगर आप चाहो तो आप योगा कर सकती हो, क्योंकि देखिए दोस्तों, योग करने से जो है ना वो मन बहुत शांत रहता है। अगर आप चाहो तो वो आप हल्का फुल्का एक्सरसाइज भी कर सकते हो, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा अगर आप टेंशन लेते हो तो। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए दोस्तों, अगर आप एक पार्टी एनिमल हैं या फिर आपको जो है वो देर रात सोना पसंद है तो आप इस आदत को तुरंत छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप एक हेल्दी pregnancy चाहती हैं तो आपका जो है वो सोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपके लिए पर्याप्त नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लोगे ना तो इससे आपका जो ब्लड प्रेशर है वो हाई हो जाएगा, जिससे कि बच्चे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। तो इसलिए आपको जो है वो पर्याप्त नींद लेने की ज़रूरत होती है। एक गर्भवती महिला को जो है 8 से 10 घंटे सोना चाहिए। तो इसीलिए अगर आप जो है देर रात सोती हैं तो इस आदत को भी बिल्कुल बदल दीजिए। अगर आप माँ बनना चाहती हैं और आप चाहती हैं कि आप एक हेल्दी बच्चे को जन्म दें तो आपको बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि आपके शरीर में जो है फॉलिक एसिड हो, आपके शरीर में कैल्शियम हो, मिनरल्स हो, ताकि आपका जो बेबी है वो एक हेल्दी बेबी हो। आप फॉलिक एसिड, मिनरल्स या कैल्शियम जो है आहार से भी प्राप्त कर सकती हैं, या फिर अपने डॉक्टर से बात करने के बाद जो सप्लीमेंट्स होता है आप उससे भी जो है इन सारी चीज़ों को अपने बॉडी में जो है वो बराबर मात्रा में प्राप्त कर सकती है। बट इसके लिए आपको जो सप्लीमेंट्स है वो लेने की ज़रूरत पड़ेगी और इसके लिए आपको आपके डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, अगर आपको सप्लीमेंट लेने की आदत नहीं है तो आपको इसकी भी आदत जो है वो डालनी पड़ेगी। इसके अलावा यदि आप जो है वो कॉफ़ी पीने की शौकीन हैं या फिर आपको जो है मीठा खाना, बहुत ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आपको ये भी छोड़ना पड़ेगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप कॉफ़ी पीते हो ना तो इससे जो है गर्भपात का खतरा जो है वो बढ़ जाता है। ये बिल्कुल भी बच्चे के लिए हेल्दी नहीं होता है। और अगर आप जो है बहुत ज़्यादा मीठा खाते हो तो इससे ना आप डायबिटिक हो सकते हो, जैसे कि बच्चे के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा और आपके लिए भी बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा।
तो आपको इन आदतों को जो है वो बिल्कुल जो है वो बदलना पड़ेगा, एकदम से छोड़ना पड़ेगा, ताकि आपकी जो pregnancy है वो बिल्कुल हेल्दी हो। I hope आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा और अब ये वीडियो देखने के बाद जो हानिकारक आदतें हैं आप उसको बिल्कुल से छोड़ने वाले हो, ताकि आप हेल्दी रह सको और आपका जो होने वाला बेबी है वो भी बिल्कुल हेल्दी हो। अगर आपके लिए वीडियो जो है बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा और आप अपनी आदतों को जो है वो बदलने वाली हैं और अच्छी आदतों को जो है वो अपनाने वाली है और हानिकारक आदतों को एकदम से भूल जाने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप Being Mummy फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और सामने जो bell icon है उसे भी हिट कर दीजिएगा।